स्वागत है आप सभी साथियों का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती उत्तर कुंजी मामले में एक बार पुनः मैं आप सभी साथियों के बीच में उपस्थित कुछ इम्पोर्टेंट और महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ 8 फरवरी तक, और आप सभी के सपने सच होंगे इन बिंदुओं पे आप सभी से वार्ता करूँगा। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी से निवेदन करूँगा कि फॉर्म भरते समय आप लोगों से जो गलतियाँ हुई हैं जिन साथियों को, जैसे किसी का रीट नंबर गलत है, किसी का पिताजी के नाम में भरते समय जो है गड़बड़ी हुई है, हालाँकि पिताजी का नाम नहीं लग रहा था लेकिन हमने कहा था कि जिनके नाम में गड़बड़ी है वो आप आगे जो है सन ऑफ या डॉटर ऑफ लगा करके उसको फिल करेंगे, वो अपना बता देंगे। यानी कि जो भी आपसे एक्स वाई जेड गलतियाँ हुई हों वो आप कमेंट बॉक्स में हमें मेंशन कर दीजिए कि आपसे क्या गलती हुई, क्योंकि वहाँ से ये स्पष्ट हो जाएगा कि किन प्रकार की गलतियों पे कल 16 तारीख है, माननीय आला अधिकारियों से बात करनी होगी कि इन प्रकार की गलतियाँ हुई हैं और इन गलतियों से क्या समस्या हो सकती है। उस हिसाब से एक लिस्ट हम तैयार कर लेंगे कि किस प्रकार की गलतियाँ करी गई हैं आप लोगों के द्वारा, फिर उसी हिसाब से बातचीत की जाएगी क्या उसका उससे कोई दिक्कत होगी या आप लोगों की का चयन प्रक्रिया प्रभावित होगा, रिजल्ट प्रभावित होगा, ये तमाम चीज़ें में बातचीत कर ली जाएगी टीम द्वारा। तो आप अपनी जो गलतियां हुई हैं फॉर्म भरते समय उसे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कर दीजिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं इस 8 फरवरी वाले टॉपिक पे। ये आपकी स्क्रीन पे यहाँ से देखिए, प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा से पूछा आदेश अनुपालन कब तक। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा दीपक कुमार एवं सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी प्रयागराज अनिल भूषण चतुर्वेदी के खिलाफ दायर अवमानना याचिका पर राज्य सरकार से पूछा है कि कितने समय में आदेश का अनुपालन करेंगे। मामले की अगली सुनवाई 8 फरवरी की होगी। आदेश न्यायमूर्ति पीयूष अग्रवाल ने अरुणेंद्र प्रताप सिंह चौहान की अवमानना याचिका पर दिया है। कोर्ट ने याची को एक नंबर अतिरिक्त देने का आदेश दिया था। गलत उत्तर कुंजी जारी करने के कारण यह आदेश था, लेकिन इस आदेश का अनुपालन नहीं किया गया। अधिवक्ता अनुराग त्रिपाठी जी एवं राहुल मिश्रा जी ने याची की तरफ से बहस करी और बहस करने के बाद ये आदेश आया कि आपको जो है इस प्रकरण पे नियुक्ति प्रक्रिया कितने दिन में कंप्लीट कर लेंगे और जो अगली तारीख है वो लगा दी गई है कंटेम्प्ट की 8 फरवरी को। तो ये जो 8 फरवरी है ना, ऐसे में आपको लग रहा होगा कि 8 फरवरी है, लेकिन ये एक प्रेशर होता है, ठीक है, कि अगली बार फिर से माननीय आला अधिकारियों को माननीय न्यायालय के समक्ष उपस्थित होकर के चीज़ों को बताना होगा कि कहाँ तक प्रोसेस को आगे बढ़ाया गया है। समझ रहे हैं आप हमारी बात को? तो ये समझ लीजिए कि आपका जो काम है वो बहुत त्वरित गति से होगा और 8 फरवरी के पहले पहले आपको रिजल्ट भी देखने को मिल सकता है। इसकी प्रबल संभावना आप मान करके चलिए, क्योंकि सॉफ्टवेयर बेस पे काम होना है, सिर्फ 2 से 3 दिन में रिजल्ट अपडेट हो जाता है, वो एक ही घंटे में कर लेंगे। लेकिन हो सकता है छुट्टियां हैं सरकारी और विभागीय काम में तो डिले हो, लेकिन उम्मीद करिए कि 8 फरवरी के पहले पहले रिजल्ट वगैरह रिवाइज हो जाएगा और आपके जो सपने हैं वो पूरी तरह से सच होंगे और बहुत जल्द जो है आप सभी बेसिक परिवार का हिस्सा बनेंगे। लेकिन उससे पहले जो हमने आपको इम्पोर्टेंट काम बताया है कमेंट बॉक्स में कहने के लिए, कि आप सभी अपनी समस्याओं को ज़रूर मेंशन करिए, मैं उसके साथ फिर उस पर चर्चा करता हूँ। ठीक है, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।